हेलो फ्रेंज वेलकुम टो मैं चानल होमेलेच पनीलू। आज में एक वीडियो प्रेजन करने वाली हूँ आफ़ बीज्वॉशर और उस और इसे सॉल्टे से इक है सॉल्ट, इश्वाशिं शॉल्ट एक है डिश्वाशिंग डिज्विजंट और एक है अवरिंज से तो ये पूरा मैंने एक combo लिया था ये एक-एक kilo का है dishwasher salt ये एक kilo का dishwasher salt है ये जो है आपके hard water को soften करता है mostly इंडिया में बहुत सी जगाओं पर water जो है बहुत ही hard होता है तो dishwasher में ये compulsory डलता है क्योंकि hard water normally हर जगा पर मिलता है जहाँ पर भी ground water हो तो इसका यूसेज यह है कि hard water को यह जो है soften करता है और यह compulsory ही आपकी dishwasher में डलना चाहिए अगर आपको longevity of dishwasher चाहिए मतलब ज्यादा सालों तक काम करें इसलिए बहुत अच्छी चीज़ है dishwasher के लिए salt डालना और उपर से यह corrosion मतलब किसी भी तरह से junk से भी बचाता है आपकी dishwasher को इसकी price है 140 रुपीस जो कि IFB brand का ही है IFB essential के नाम से बिखता है तो इसके expiry date भी 1 year की है तो देखे इस पे बहुत अच्छी से description में दिया भी हुआ है anti-corrosion यह है IFB essential का same dishwasher detergent है यह यह भी 1 kg के quantity में आता है तो यह आपके जो dishes है बरतन है उनको clean करता है और उसको stain free रखता है मतलब कोई भी दाग लगने से उसको बचाता है और यह भी compulsory डलता है अगर आप IFB brand का dishwasher यूज़ कर रहे हो तो 1 kg के pack में ही आता है तो इसको इसके instruction में दिया गया है कि इसको भी IFB salt और rinse aid के साथ ही इस्तवाल करना है तो यह कंपल सरी है रिकमेंड करता है IFB brand अगर आप IFB brand के dishwasher यूज़ कर रहे हो तो तो इसकी price range है 310 रूपीज और 1 year इसकी manufacturing guarantee है मतलब 1 year तक आप इसके manufacturing rate के ऊपर इसको use कर सकते हैं तो यह हो गया dishwasher detergent और यह है IFB का ही auto dish rinse aid जो है वो आपके बरतनों में चमक लाता है मतलब जैसे ही बरतन धूलते हैं तो जो भी चमक है dishwasher में mostly आपने notice करा होगा तो इसकी price है 140 रूपीज और इसकी quantity है 200 ml तो यह तीनों कमपल सरी है अगर आप dishwasher use कर रहे हो तो यह देखते हैं detergent किस तरह का appearance करता है detergent जो है यह वाइट कलर में होता है और जैसे मैंने कहा है यह वन केजी के quantity में आता है और एक वाश के लिए आपको एक से डेड़ टेबल स्पून तक डिश्वाशर detergent लग जाता है depends कि आप की washing quantity कितनी है और यह डिश्वाशिंग सॉल यह सॉल जो है इसकी एक बहुती अच्छ डिफरेंट क्वालिटी है आयप बी की डिश्वाशर डिटरजन की कि यह पिंक कलर में होता है और बाकि के आप कोई भी डिश्वाशर डिटरजन्स परचेस करे जो कि salt पचेस करें वो pink color के नहीं होते हूँ तो यह मैं salt जो है load कर रही हूँ अपनी एक टाइम में पूरा 1kg को salt add कर देना है जो भी container है जिसमें हम लोग salt added करते हैं तो दिश्वाशर के साथ अपको funnel भी free में मिलता है तो उसके धूर्ण तो आप यूज़ करके dishwasher salt completely 1 kg आपको एक time में पूरा का पूरा उस container में और उस slot में डाल देना है तो इसमें मैं नहीं बता रही हूँ पर आपको उस container में water भी फिल करना है तब तक जब कि वो water overflow नहीं हो जाता तो यह salt हमने पूरी तरह से उस container में फिल कर दिया है पूरा 1 kg कमप्लीटली आ जाता है एक time के लिए तो आपको make sure करना है कि जब भी आप salt add करें तो completely एक डबा मतलब एक किलो का salt पूरी तरह से dishwasher में डाल दे तो फनल के help से आप उसको अच्छे से आता है hard water तो उसको वो soften करेगा और water quality को improve कर गाए यह जो dishwasher salt है देखी यह pink color का है तो इस तरह से हमने पूरी तरह से dishwasher salt जो है अपने dishwasher में डाल दिया है और इसके approximately यह claim किया जाता है it will take 28 days से एक महिना मतलब 30-31 days तक यह चलता है depends on कि आपके water की hardness की quality क्या है अगर बहुत ही जादा hard water है तो आपको 28 days तक चलेगा अगर hard water कम है hardness कम है तो हो सकता यह जादा चले तो यह जो है दो और slot है यह rinse aid का slot है जो मैं दिखा रही हूं अभी और इसके बाजू में जो है वो है detergent का slot तो rinse aid के slot में हम लोग 200 ml की पूरी की पूरी bottle मतलब जितना उस के अंदर sufficiently जा सके उतना हम पूरा का पूरा रिंसेग डाल देंगे और जब मैंने रिंसेग डाला था यह वीडियो मैंने नहीं निकाला है पर रिंसेट मैंने जब पूरा का पूरा bottle एमटी किया था तो मैंने देखा था around 50 ml या 20-30 ml के करीब जो है रिंसेग बच गया था औ तो अब मैं दिखा रही हूँ कि डिटर्जेंट हमें कहाँ आड करना है यह वही स्लॉट है जहां पर हम लोग टाब्रेट भी डालेंगे इन केस अगर आप डिटर्जेंट और रिंसेट नहीं यूज़ कर रहे हैं तो इस तरह से हमने डिटर्जेंट डाल देना है श åराउंगे वें एराव पस्तंट डांगे